दोस्तो नमस्कार आज 23 जुलाई को जो बिहार TET की टीचर एलिजबिलीटी टेस्ट की जो परिक्षा हुई है दो पाली में मौर्निंग और इवनिंग सिप्ट में उसकी जो प्रस्नपत्र है उसका वो एक्जाम से पहले ही अल्रेडी लिख हो चुका था ये खबर आई है और दो जगों का आप ही न्यूज में दिखाया जा रहा है बिहार के जमुई का और भागलपूर का जहां से की प्रस्नपत्र लीख हुआ है और सुबह से ही प्रस्नपत्र जो है पांच-पांच हजार रुपिये में बेचे जा रहे थे और बहुत लोगों को डारेक्ट वाट्स पे जो है उसका आंसर तक जो है सेट वाइस भेटा भेजा जा रहा था आप यहां पर देख सकते हैं कि यह जो कोस्टन पेपर्स हैं इसमें यह जागरन न्यूज के तरफ से मैंने हमने यह स्क्रिन सॉट लिया है और यह प्रस्नपत्र सुबह से ही मार्केट में एफलेबल लोगों के पास और कुछ इस तरीके से भी कोस्टन पेपर का आंसर करके एक पेज में वाटस अप पे भेजा जा रहा था लोगों को और सेट वाइस यहां पे कोस्टन नंबर डालके इस तरीके से भेजा जा रहा था और जमूई में इस बात की पुस्टी भी की गई है कि य तो दोस्तों इस तरह की न्यूज का अगर हम लोग रुख करें तो आप देखिए यहाँ पे यह हिंदुस्तान का न्यूज है पटना का जिसमें की इसमें दिखाया जा रहा है कि दोनों पालियों के प्रशनपत्र और उत्तर सोसल मीडिया में लिख हुए बैसिकली दो पालिय में एक्जाम हुई थी एक मॉर्निंग में और एक इबनिंग में दो अलग-अलग डेजिगनेशन के लिए तो दोनों प्रशनपत्र जो है लीक हो चुके हैं और उसमें एक लोगों की गिरपतारी भी हुई है और अभी हलांकि लोग कह रहे हैं प्रशासन कह रही है कि अभी अलग जमुई का न्यूस का रुक करें तो वहाँ पे इस बात की पुष्टी भी हो गई है कि यहाँ पे आप देख लिए कि जमुई में सुबह से ही प्रशनपत्र पांच-पांच-पांच-थार रुपिय में बेचे जा रहे थे और जाच करने के बाद अनुमंडला धिकार प्रशनपत्र वह उत्तर के मिलान को सही बताया है कि बैसिकली वह सही में लिख हुआ था तो चलिए देखते हैं अभी क्या कारवाई होती है दो लाक अर्तालीस हजार के करीब स्टूडेंट कैंडिडेट्स इसमें बैठे हुए थे और इस तरह की धांदली का मामला सामने आया है तो चलिए देखते हैं आगे इस पे क्या करवाई होती है कोई अपडेट आता है तो हम सबसे पहले आपके पास लाएंगे वीडियो पे अगर आपका कोई सुझा या सला हो तो कॉमेंट करें लाइक किये करें और दोस्तों के साथ सेयर करें दोस्तों बहुत बहुत वो धन्नवाद बवाय जहिन